इस वीडियो में हम देखेंगे indications of cryotherapy, यानी कि थेराप्यूटिक इफेक्ट्स हम कहाँ कहाँ पे यूज़ में ले सकते हैं cryotherapy को। तो मेरी पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स क्या क्या होते हैं cryotherapy के। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखें। तो हमारा जो फर्स्ट इंडिकेशन है वो है अक्यूट इन्फ्लामेशन। तो अक्यूट इन्फ्लामेशन का मतलब है कि जब भी हमें लगती है, कोई भी इंजरी होती है, हम कहीं से भी घिर जाते हैं या फिर स्पोर्ट्स इंजरीज वगैरह होती है, तो उसके इमीडिएटली उसके बाद में वहाँ पर जहाँ पे भी इंजरी हुई है वहाँ पे इन्फ्लामेशन देखने को मिलता है। वो जो इन्फ्लामेशन है जो हमें इंजरी के तुरंत बाद में देखने को मिलता है उसको बोलते हैं हम अक्यूट इन्फ्लामेशन। और इस इन्फ्लामेशन को कम करने के लिए हम cryotherapy देते हैं। तो आप हमेशा याद रखना, जब भी हमें लगती है, जब भी हमें इंजर्ड होते हैं हम, तो उसके तुरंत बाद में हमें क्या करना है, cryotherapy देनी, कोल्ड थेरेपी देनी, कभी भी हीट थेरेपी नहीं देनी। हीट थेरेपी हमेशा हम क्रॉनिक केसेस के अंदर देते हैं। तो इन्फ्लामेशन के अंदर बेसिकली होता क्या है कि जैसे ही वहाँ पे इन्फ्लामेशन होने लगेगा तो हमें क्या क्या दिखाई देगा, वहाँ पे उस एरिया के अंदर स्वेलिंग हो जाएगी, वो एरिया रेड हो जाएगा, उस एरिया के अंदर रेडनेस हमें देखने को मिलेगी, और दूसरा उधर का जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। तो ये सारे सिम्टम्स है जहाँ पे भी स्वेलिंग आएगी वहाँ पे हमें ये सारे सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। तो जैसे ही सपोज करो हमने वहाँ पे आइस पैक लगाया, तो जैसे ही हम आइस पैक लगाएंगे तो क्या होगा, ये स्वेलिंग, रेडनेस, ये जो सारे सिम्टम्स हैं वो कम हो जाएंगे। तो जब भी हम cryotherapy यूज़ करेंगे तो क्या होगा, वहाँ पे सिम्टमेटिक रिलीफ मिलेगा, यानी कि जो भी इन्फ्लामेशन की वजह से जो सिम्टम्स आ रहे थे वो कम दिखेंगे, स्वेलिंग कम हो जाएगी, वहाँ की जो रेडनेस है वो कम हो जाएगी। तो इस तरह से जो अक्यूट इन्फ्लामेशन जब भी हमें लगती है उसके बाद में जब अक्यूट इन्फ्लामेशन देखने को मिलता है तो उस टाइम पे हम cryotherapy यूज़ में ले सकते हैं। ये तो हो गया हमारा सिम्टमेटिक रिलीफ। इसके अलावा जब भी इन्फ्लामेशन होता है तो वहाँ पे क्या होता है कि जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। मतलब कि वहाँ पे बहुत सारी जो सेल्स है उस एरिया के अंदर आती है, हमारे मास्ट सेल हो गए, लिम्फोसाइट्स हो गए, या फिर बहुत सारे अलग अलग सेल्स उस एरिया के अंदर आते हैं, बहुत सारे केमिकल्स रिलीज करते हैं जैसे हिस्टामिन हो गया, प्रोस्टाग्लैंडिन हो गया। तो वहाँ की जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है जहाँ पे भी इन्फ्लामेशन होता है, अक्यूट इन्फ्लामेशन। तो उस टाइम पे जब हम cryotherapy यूज़ में लेंगे तो वो क्या करेगा, उस जो वहाँ पे जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी बढ़ गई है तो उसको कम करेगा। जो भी केमिकल्स वगैरह रिलीज़ हो रहे हैं जैसे हिस्टामिन, प्रोस्टाग्लैंडिन उस एरिया के अंदर, तो उन सारे केमिकल्स का जो सिक्रीशन है वो भी कम करेगा। तो ये भी एक तरह से हेल्प करता है हमारे पेन को कम करने के लिए, हमारा जो भी वहाँ पे जो डेंजरस एक्टिविटीज़ हो रही है, जो भी जो सेल्स को डिस्ट्रॉय करने वाली जो एक्टिविटीज़ हो रही है उन सबको एक्टिविटीज़ को कम करने के लिए हमारी cryotherapy मदद करती है। इसके अलावा जब भी हम अक्यूट इन्फ्लामेशन के टाइम हम cryotherapy देंगे तो वहाँ का जो पेन है होता है वो भी कम हो जाता है। अब पेन कैसे कम हो जाता है, एक तो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया कि जब भी हम cryotherapy वहाँ पे यूज़ में लेंगे तो वहाँ पे जो भी हिस्टामिन, प्रोस्टाग्लैंडिन जो रिलीज़ हो रहा है उस एरिया के अंदर, जो भी ये सारे केमिकल्स रिलीज़ हो रहे हैं तो उन केमिकल्स का सिक्रीशन एक तो कम कर देता है जब भी हम कोल्ड थेरेपी यूज़ में लेते हैं, क्योंकि ये जो केमिकल्स होते हैं हिस्टामिन, प्रोस्टाग्लैंडिन, तो ये आगे जाके एक्चुअली करते क्या है, जैसे ये हमारी पेन की नर्व है, नोसिसेप्टर है जो हमारा पेन की नर्व होती है, तो उसको ये एक्टिवेट कर देते हैं। जो भी हिस्टामिन, प्रोस्टाग्लैंडिन वगैरह होता है वो आगे हमारे जाके हमारी जो पेन की जो नर्व होती है उसको एक्टिवेट कर देता है, और हमारी जो पेन की जो नर्व होती है फिर आगे जाके हमारे ब्रेन तक सिग्नल पहुंचाती है कि उस एरिया के अंदर पेन हो रहा है। तो जैसे ही हम cryotherapy यूज़ में लेंगे तो जो भी केमिकल्स है उनका सिक्रीशन कम हो जाएगा। तो एक तो इस तरीके से ये पेन को कम करती है, दूसरा ये क्या करती है, पेन गेट मैकेनिज्म के थ्रू पेन को कम करती है। अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है कि मैंने आप लोगों को बता दिया है ऑलरेडी मेरी वीडियो के अंदर कि पेन गेट मैकेनिज्म कैसे वर्क करता है, तो प्लीज़ उस वीडियो को देखें। तो पेन गेट मैकेनिज्म के अंदर बेसिकली होता क्या है कि जैसे ये हमारे नोसिसेप्टर्स थे जो पेन की इन्फॉर्मेशन को लेके जाके हमारे ब्रेन तक पहुंचाते हैं। तो पेन गेट मैकेनिज्म में क्या होता है कि जैसे मैंने कोल्ड थेरेपी लगाई, वहाँ पे कोल्ड थेरेपी दी, तो उसकी वजह से क्या हो गया, मेरे कोल्ड के जो रिसेप्टर्स थे वो एक्टिवेट हो गए। ये जैसे पेन के रिसेप्टर्स थे और ये जो जैसे ही मैंने वहाँ पे कोल्ड थेरेपी दी तो उसकी वजह से क्या हो गए, मेरे जो कोल्ड के जो रिसेप्टर्स थे वो एक्टिवेट हो गए। तो अब ये जो कोल्ड के रिसेप्टर्स क्या करेंगे, इस पेन के रिसेप्टर्स को ब्रेन तक जाने नहीं देंगे, इसका जो कंडक्शन है वो एकदम रोक देंगे और खुद चले जाएंगे ब्रेन तक। तो इस वजह से क्या होगा, हमें पेन की जो स्टिमुलस है वो फील नहीं होगा, पेन उधर जो इस एरिया के अंदर फील नहीं होगा, और जो कोल्ड होता है वो पेन का क्या करता है, उसका कंडक्शन बंद कर देता है, खुद चला जाता है ब्रेन तक। तो ये होता है हमारा पेन गेट मैकेनिज्म। तो इसकी मदद से भी हमें जो पेन होता है वहाँ पे कम फील होता है। तो इस वजह से हमें जैसी इंजरी होती है तो उसके बाद में हमें cryotherapy देना बहुत ज़रूरी होता है। और जो टाइम पीरियड रहता है इसका वो रहता है 15 मिनट्स या उससे कम का जो टाइम पीरियड है तब तक हमें cryotherapy देनी है, क्योंकि जो स्टार्टिंग के जो 15 मिनट्स होता है उस टाइम वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन, जो प्योर वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन होता है वो देखने को मिलता है, और 15 मिनट्स के बाद में वहाँ पर वेजो डायलेशन भी हो जाता है। तो उस वजह से जो 15 मिनट्स या उससे कम का जो टाइम पीरियड है वहाँ पर उतने टाइम पीरियड के लिए हमें cryotherapy देनी है। कंट्रोल इडिमा, तो ये इडिमा जो वहाँ पे जो स्वेलिंग हो जाती है, जो वहाँ पे स्वेलिंग इडिमा आ जाता है, तो उसको भी कंट्रोल करने के लिए हम कोल्ड थेरेपी यूज़ में ले सकते हैं। तो जैसे ही हमारे वहाँ पे इन्फ्लामेशन होता है, जैसे इंजरी होती है और वहाँ पर इन्फ्लामेशन होता है, तो उस टाइम पे हमें इडिमा भी, स्वेलिंग भी वहाँ पर उस एरिया के अंदर देखने को मिलती है। तो अब cryotherapy कैसे इसको कंट्रोल करता है, तो जैसे ये मेरी कैपिलरीज है, तो जैसे ही सपोज करो कि इस एरिया के अंदर मेरे इंजरी हुई थी और वहाँ की जो कैपिलरीज है वो भी इंजर्ड हो गई। अब कैपिलरीज के अंदर क्या होता है, ब्लड होता है, आप लोगों को ऑलरेडी पता है। तो जैसे ही यहाँ पर इन्फ्लामेशन वगैरह आएगा, यहाँ पे इन्फ्लामेशन वगैरह होगा, जो केमिकल्स वगैरह जैसे हिस्टामिन, प्रोस्टाग्लैंडिन, ये सारे केमिकल्स यहाँ पर रिलीज होंगे। तो ये सारे केमिकल्स क्या करते हैं, वेजोडाइलेशन कर देते हैं। जो हमारी जो ये जो आर्टरीज है, जो कैपिलरीज है, इन सब का वेजोडाइलेशन कर देते हैं। तो इस वजह से यहाँ का जो ब्लड फ्लो होता है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है और इसी वजह से यहाँ पर रेडनेस भी दिखाई देती है उस टाइम पर।
तो फिर यहाँ का जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है, क्योंकि हिस्टामिन, प्रोस्टाग्लैंडिन ये सब क्या है, वेजोडाइलेटर्स है। ये सारी जो हमारी जो आर्टरीज, कैपिलरीज हैं उनको वेजल्स का डायलेट कर देते हैं और यहाँ का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो इंक्रीज़ कर देते हैं। बट क्योंकि हमारे यहाँ पर जो ये जो पार्ट था वो इंजर्ड हो गया था, तो उस वजह से हमारी जो कैपिलरीज होती है वो भी इंजर्ड हो जाती है। तो इस वजह से जो यहाँ का जो ब्लड है वो बाहर आ जाता है, यहाँ का जो ब्लड है वो बाहर आ जाता है, जो भी हमारा प्लाज्मा, जो भी ब्लड सेल्स और जो भी ब्लड था वो सारा बाहर आ जाता है। तो इस वजह से यहाँ पे स्वेलिंग वगैरह देखने को मिलती है। तो इस टाइम पे हम क्या करेंगे, इस एरिया के ऊपर हम cryotherapy यूज़ में लेंगे। और cryotherapy कैसे हम यूज़ में लेंगे, हम जो एरिया है उसके ऊपर बैंडेजिंग कर सकते हैं। जो हमारे इलास्टिक बैंडेजेस वगैरह आती है वो हम उस एरिया के ऊपर बैंडेजेस लगा सकते हैं और उस पार्ट को एलिवेट कर सकते हैं। क्योंकि एलिवेट क्यों किया, क्योंकि अब क्या हो गया, ये ग्रेविटी के अगेंस्ट हो गया। तो वो क्या करेगा, हेल्प करेगा, फैसिलिटेट करेगा जो भी वहाँ का जो ब्लड या फिर जो फ्लूइड है उसको हार्ट की तरफ आने के लिए। तो इस वजह से हमें क्या करना है, एक तो उसके ऊपर इलास्टिक बैंडेजिंग कर देनी है, उस पार्ट को एलिवेट कर देना और फिर वहाँ पे हम कोल्ड पैक यूज़ में ले सकते हैं। तो ये क्या करेगा, हेल्प करेगा जो भी वहाँ की स्वेलिंग एडिमा है उसको कम करने के लिए। और जैसे ही हम आइस लगाएंगे, जैसे हम कोल्ड पैक या फिर आइस लगाएंगे, आप लोगों को पता ही है कि आइस क्या करता है, जो वेसल्स है उसका कॉन्स्ट्रिक्शन कर देता है, वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन कर देता है। तो उस वजह से भी वो मदद करता है हमारी जो स्वेलिंग है उसको कम करने के लिए। तो अब जो नेक्स्ट हमारा थेराप्यूटिक इफेक्ट है वो है पेन कंट्रोल। तो अब cryotherapy पेन को कैसे कम करता है, तो दो मेथड से जो cryotherapy है पेन को कम करता है। तो एक तो है हमारा डायरेक्ट मेथड और दूसरा है इनडायरेक्ट मेथड। तो डायरेक्ट मेथड के अंदर क्या होता है कि जैसे हमारा ये पेन की नर्व थी जो पेन का सिग्नल ब्रेन तक लेकर जा रही थी, ये हमारी स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू फिर जो ब्रेन है वहाँ तक पेन का सिग्नल लेकर जा रही थी। ये हमारा नोसिसेप्टर हो गया जो पेन को लेकर जाता है। तो ए डेल्टा और जो सी फाइबर्स होते हैं वो क्या करते हैं, पेन की इंफॉर्मेशन स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू ब्रेन तक पहुंचाते हैं। लेकिन जैसे हम कोल्ड थेरेपी देते हैं तो उस टाइम पे क्या होता है, हमारे जो कोल्ड के जो रिसेप्टर्स है, थर्मो रिसेप्टर्स जिनको बोलते हैं, तो वो एक्टिवेट हो जाते हैं। तो वो क्या करते हैं, हमारा जो पेन का जो सिग्नल है उसको ब्रेन तक पहुंचने नहीं देते और खुद ब्रेन तक चले जाता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, पेन गेट मैकेनिज्म। तो ये क्या करता है, डायरेक्ट मेथड के अंदर क्या आता है, पेन गेट मैकेनिज्म के थ्रू पेन को कम करता है cryotherapy. अब जो नेक्स्ट है वो है इनडायरेक्ट मैकेनिज्म। तो इनडायरेक्ट मैकेनिज्म भी मैंने आप लोगों को काफ़ी बार बता दिया है ऑलरेडी कि जैसे हमें लगती है तो वहाँ पे इन्फ्लामेशन होता है, इन्फ्लामेशन के दौरान कुछ बहुत सारे केमिकल्स है, प्रोटॉन्स है, प्रोस्टाग्लैंडिन है, हिस्टामिन है, बहुत सारे केमिकल्स रिलीज होते हैं उस टाइम पे। और वो केमिकल्स बेसिकली करते क्या है, ये जो हमारा जो नोसिसेप्टर्स होते हैं सी फाइबर्स या फिर ए डेल्टा फाइबर्स, तो इनको एक्टिवेट कर देते हैं। हमारा जो पेन के जो रिसेप्टर्स होते हैं उनको एक्टिवेट कर देता है, और पेन के रिसेप्टर्स जैसे एक्टिवेट होंगे तो वो क्या करेंगे, ब्रेन तक इन्फॉर्मेशन लेके जाएंगे पेन की, और उस वजह से हमें वहाँ पे पेन होगा। तो जब भी हम कोल्ड थेरेपी देंगे तो वो क्या करेगा, इन सब के केमिकल जो भी इन्फ्लामेशन वगैरह होता है तो उन सबको कम कर देता है। अब जैसे ही इन्फ्लामेशन कम होगा, जैसे ये केमिकल्स वगैरह रिलीज होना कम होंगे, तो ऑटोमेटिकली जो हमारी जो पेन की जो ये जो नर्व है वो ऑटोमेटिकली कम स्टिमुलेट होगी। तो उस वजह से इनडायरेक्ट मैकेनिज्म के थ्रू भी ये पेन को कम करता है। तो जो नेक्स्ट हमारा जो इंडिकेशन है वो है स्पास्टिसिटी रिडक्शन। तो स्पास्टिसिटी बेसिकली होता क्या है कि स्पास्टिसिटी का मतलब है कि जो हमारी जो मसल की जो टोन होती है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है। हमारी जो मसल होती है वो बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्टेड रहती है, वो रिलैक्स नहीं हो पाती है। तो इस टाइम पे हम cryotherapy देके उन मसल्स को रिलैक्स कर सकते हैं। वो कैसे, जैसे ये हमारी मसल थी उसको क्या सप्लाई मिल रही थी मोटर नर्व की। आप लोगों को पता होगा कि मोटर नर्व का मतलब क्या होता है, जैसे ही मोटर नर्व सिग्नल लेके जाती है मसल के पास और मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है। तो स्पास्टिसिटी के टाइम क्या होता है, जो मसल जो होती है वो कॉन्ट्रैक्टेड ही रहती है, वो अच्छे से रिलैक्स नहीं हो पाती है। तो इस टाइम पे जब भी हम यहाँ पे cryotherapy देंगे यानी कि कोल्ड थेरेपी देंगे, तो इससे क्या होगा कि ये हमारी मोटर नर्व थी, मोटर नर्व में भी कौन सी जो हमारी जो गामा मोटर नर्व है, गामा मोटर नर्व, तो वो बेसिकली उसको क्या करता है, उसका जो कंडक्शन है उसको कम कर देता है। तो जैसे ही हम यहाँ पे कोल्ड पैक रखेंगे या फिर कोई भी किसी भी मेथड से जब cryotherapy देंगे तो उस वजह से क्या होगा, हमारा जो मोटर नर्व है उसका कंडक्शन कम कर देगा वो। और हमेशा याद रखना, अगर हमें स्पास्टिसिटी कम करनी है तो बहुत लंबे टाइम के लिए, एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए हमें वहाँ पे cryotherapy देनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है सिर्फ 10 मिनट रखा या फिर सिर्फ 15 मिनट रखा, एटलीस्ट 30 मिनट्स तक हमें वहाँ पे cryotherapy देनी है। और वहाँ पे उसके बाद में हमें क्या मिलेगा कि जो मसल्स है वो रिलैक्स हो गई है, क्योंकि वहाँ पे जो नर्व का जो कंडक्शन है, मोटर नर्व का जो कंडक्शन है जो आगे जाके मसल को कॉन्ट्रैक्ट करवा रही है, तो उस नर्व का जो कंडक्शन है उसी को कम कर दिया cryotherapy ने। तो उस वजह से वो स्टिमुलस मसल के पास लेकर ही नहीं आ पाई इतनी, तो उस वजह से मसल जो है वो रिलैक्स हो गई। तो इस वजह से हमें 30 मिनट्स तक cryotherapy देनी है, एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए हमें cryotherapy देनी है, तब हमें जो स्पास्टिसिटी है वहाँ पे कम देखने को मिलेगी। तो अब जो नेक्स्ट हमारा इंडिकेशन है वो है फैसिलिटेट मसल कॉन्ट्रैक्शन। तो जब भी हम आइस यूज़ में लेते हैं तो उस टाइम पे हम मसल का कॉन्ट्रैक्शन भी करवा सकते हैं। जो मैंने पिछली बार आपको पिछला जो इंडिकेशन बताया वो था स्पास्टिसिटी को रिड्यूस कर रहा था, मतलब कि वो मसल को रिलैक्स करवा रहा था। लेकिन इस टाइम पे क्या है, वो जो आइस हम मसल को कॉन्ट्रैक्ट कराने के लिए भी यूज़ में ले सकते हैं। तो आप इन दोनों चीज़ों के अंदर कंफ्यूज मत होना। स्पास्टिसिटी वो कैसे रिड्यूस कर रहा था, जब हम बहुत लंबे टाइम के लिए हम कोल्ड थेरेपी वहाँ पे दे रहे थे तो उस वजह से वो स्पास्टिसिटी को कम कर रहा था, क्योंकि उसने कंडक्शन ही कम कर दिया मोटर नर्व्स का। लेकिन अगर हम बहुत ही ब्रीफ टाइम के लिए, बहुत ही कम टाइम के लिए, बहुत ही क्विकली अगर हम आइस थेरेपी दें वहाँ पे, तो उस टाइम पे वो जो मसल कॉन्ट्रैक्शन भी करवाने में मदद करता है। अब मसल कॉन्ट्रैक्शन कैसे करवाने में मदद करता है, जैसे ये मेरी मसल थी, तो और उसको क्या सप्लाई करता है, मोटर नर्व। तो उसने क्या किया, जैसे हम क्विक आइस वहाँ पे लगाएंगे तो उसकी वजह से क्या होगा, इसकी जो एक्साइटेबिलिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी। और जैसे ही मोटर नर्व एक्साइट हुआ तो वो आगे जाके क्या करेगा, मसल को कॉन्ट्रैक्ट करवाएगा। तो ऐसी जो भी मसल्स होती है जो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पा रही है, उनकी नर्व सप्लाई तो इंटैक्ट है बट वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पा रही है, तो उस टाइम पे अपन क्या कर सकते हैं, आइस थेरेपी दे सकते हैं। क्विक आइस थेरेपी हमें बहुत ज़्यादा एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम के लिए नहीं देनी है, वो हमें स्पास्टिसिटी को कम करने के लिए देनी है। इस टाइम पे हमें ब्रीफ टाइम के लिए क्विक आइसिंग करनी है ताकि हम जो मसल कॉन्ट्रैक्शन है उसे करवा सकें। अब जो नेक्स्ट जो इंडिकेशन है वो है क्रायो स्ट्रेच। तो ये बेसिकली एक कॉम्बिनेशन है cryotherapy का और स्ट्रेचिंग का। तो ये बेसिकली हम उनके लिए ज़्यादा यूज़ में लेते हैं जैसे स्पोर्ट्स पर्सन हो गए जिनको फटाफट ट्रीटमेंट लेना है, उसके बाद में वापस से फील्ड में उतरना है। तो इसके अंदर क्या होता है कि पहले हम cryotherapy देते हैं और उसके बाद में हम स्ट्रेचिंग देते हैं। वो कैसे, जैसे सपोज करो कोई भी स्पोर्ट्स पर्सन था, उसे इंजरी हो गई, तो हमें उसे क्या करना है, 20 मिनट्स के लिए हमें उसे cryotherapy देनी है ताकि जो वो मसल्स जो है वो रिलैक्स हो जाए, जो पेन वगैरह है वो कम हो जाए। और उसके बाद में अपन को क्या करना है, 3 से 4 मिनट्स के लिए वहाँ की उस मसल की स्ट्रेचिंग करवानी है। तो इससे क्या होगा कि जो भी वो मसल है वो रिकवर होने में बहुत उसको आसानी होगी। अब जो नेक्स्ट हम जो देखेंगे वो है कॉन्ट्राइंडिकेशंस ऑफ cryotherapy. ऐसी कौन कौन सी जगह है जहाँ पे हम cryotherapy बिल्कुल यूज़ में नहीं ले सकते हैं। तो फर्स्ट है peripheral vascular disease. Peripheral vascular disease के अंदर आता है जैसे कि अथेरोस्क्लेरोसिस। अथेरोस्क्लेरोसिस बेसिकली क्या होता है, जैसे ये हमारी आर्टरी है तो इसके अंदर क्या होता है कि लिपिड्स, कोलेस्ट्रॉल ये सब डिपॉजिट हो जाते हैं। उस वजह से क्या होता है, जो हमारा जो ल्यूमेन है आर्टरीज का, जो हमारा जो ल्यूमेन होता है आर्टरीज का वो कम हो जाता है। अब जो ब्लड फ्लो होता है कम जा पाता है। आप खुद सपोज करो ऐसी आर्टरीज के ऊपर अगर हम कोल्ड पैक रख देंगे तो उसकी वजह से क्या होगा, तो इस वजह से क्या हुआ कि यहाँ का ब्लड सर्कुलेशन और ज़्यादा कम हो गया, क्योंकि जो आर्टरीज थी हमारी उसका वेसल्स का कॉन्स्ट्रिक्शन हो गया है। तो इस वजह से यहाँ के जो आसपास जो इधर भी ये सप्लाई कर रही थी तो उन सेल्स का डेथ होने का चांसेस, वहाँ का गैंग्रीन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। तो इस वजह से यहाँ पर हम कभी भी ऐसी जगहों पर हम कोल्ड थेरेपी नहीं दे सकते। अब जो हमारा नेक्स्ट जो कॉन्ट्राइंडिकेशन है वो है वेसोस्पास्मोडिक डिजीजेज। तो इसके अंदर आता है रेनॉल्ड्स डिजीज़। तो वो बेसिकली क्या होती है, हमारे जो पेरिफेरल जैसे कि हमारी फिंगर्स हो गया या फिर टोज हो गई, तो उसको नॉर्मली वो अफेक्ट करती है। तो इसके अंदर होता क्या है कि अगर थोड़ा सा भी जिसको भी रेनॉल्ड्स डिजीज़ है तो उसको अगर हम थोड़ा सा भी कोल्ड का एक्सपोजर होगा तो उसकी जो आर्टरीज होगी वो एकदम वेसोस्पाज्म के अंदर चली जाएगी, वहाँ का ब्लड सर्कुलेशन जो होगा वो बहुत कम हो जाएगा। तो उस वजह से जो पेशेंट होता है उसके नॉर्मली जो हमारे जो नेल बेड्स होता है वो ब्लैक हो जाते हैं और वहाँ का जो सर्कुलेशन होता है वो स्टॉप हो जाता है। तो ऐसे लोगों को जिनको ये डिजीज़ है उसको अगर हम और कोल्ड थेरेपी दे रहे हैं जिसके अंदर और ज़्यादा वेसल्स का कॉन्स्ट्रिक्शन होता है, तो ऑब्वियसली ये जो कंडीशन है और ज़्यादा सीरियस हो जाएगी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। जो आर्टरी है बिल्कुल वो वेजोस्पाज्म के अंदर चली जाएगी, जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बिल्कुल इम्पेयर हो जाएगा। तो ऐसे टाइम पे भी हमें ऐसे जिनको डिजीजेज है उस टाइम पे भी हमें कोल्ड थेरेपी बिल्कुल यूज़ में नहीं लेनी। अब जो नेक्स्ट जो कंडीशन है वो है कार्डियक डिजीजेस। अगर किसी को कोई कार्डियक डिजीजेस है तो उस टाइम पे भी हमें प्रिकॉशन के साथ में जो कोल्ड थेरेपी है वो यूज़ में लेनी है। स्पेशली जो मायोकार्डियल इन्फार्क्शन होता है, तो मायोकार्डियल इन्फार्क्शन में क्या होता है, जैसे ये हमारा हार्ट है तो उसकी जो ब्लड सप्लाई होती है, उसकी जो ब्लड वेसल्स होती है, अगर उसके अंदर एथेरोमा बन गया जिस वजह से जो हार्ट को अच्छे से प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिल रही है, और उसके ऊपर हम क्या कर रहे हैं, हम कोल्ड थेरेपी यूज़ में ले रहे हैं, हमारे कोई भी बॉडी पार्ट पे कोल्ड थेरेपी यूज़ में ले रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या होगा, बीपी जो होगा वहाँ का फॉल हो जाएगा। अब बीपी जब फॉल हो गया तो उसको रिकवर करने के लिए हार्ट क्या करेगा, अपनी जो एक्टिविटी है वो बढ़ा देगा। अब आप खुद सोचो, ऐसा हार्ट जिसकी ऑलरेडी जो ब्लड सप्लाई इतनी अच्छी नहीं है क्योंकि वहाँ पे जो एथेरोमा बन चुका है उनकी ब्लड वेसल्स के अंदर, तो और अगर ये हार्ट जो है अपनी एक्टिविटी को बढ़ा देगा तो उस वजह से पेशेंट टॉलरेट नहीं कर पाएगा। तो इस टाइम पे भी हमें जो कोल्ड थेरेपी है वो यूज़ में नहीं लेनी। अगर कोई ऐसे पेशेंट है जो बहुत ज़्यादा ओवर सेंसिटिव है कोल्ड के साथ, मतलब कि जैसे हमने आइस एप्लीकेशन किया वहाँ पे और उसको जैसे हम आइस को रिमूव किया और वहाँ पे हमें थोड़े रैशेस या फिर इचिंग वो करना स्टार्ट कर रहा है पेशेंट, तो ऐसे अगर रिएक्शंस देखने को मिल रही है तो भी हमें आइस का एप्लीकेशन नहीं करना है अगर पेशेंट जो है वो ज़्यादा ओवर सेंसिटिव है आइस को लेकर। अब जो लास्ट जो हमारा कॉन्ट्राइंडिकेशन है वो है क्रायोग्लोबिनेमिया। तो इसके अंदर क्या होता है, अगर कोई ऐसा पेशेंट है जिसके अंदर एबनॉर्मल प्रोटीन प्रेजेंट है, एबनॉर्मल क्रायोग्लोबिन्स प्रेजेंट है, तो ये एक्चुअली करते क्या है, जैसे हम लो टेम्परेचर के कांटेक्ट में आएंगे, जैसे हम वहाँ पे आइस पैक लगाएंगे ऐसे पेशेंट के अंदर जिनके अंदर क्रायोग्लोबिन यानी कि एबनॉर्मल प्रोटीन प्रेजेंट है, तो वो क्या करेंगे, वो जो प्रोटीन है वो क्लम्प होना चालू हो जाएंगे। यानी कि जैसे ये ब्लड वेसल है और उसके अंदर वो एबनॉर्मल प्रोटीन प्रेजेंट थे, तो वो क्या करेंगे, क्लम्प होना चालू हो जाएंगे। इस वजह से वो क्या कर सकते हैं, हमारा जो ब्लड वेसल है उसका जो ब्लड फ्लो है उसको भी रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये ब्लड वेसल को मे बी अक्लूड करके उधर का जो ब्लड सर्कुलेशन है उसको रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। तो ऐसे पेशेंट जिनके अंदर एबनॉर्मल प्रोटीन है, जो एबनॉर्मल क्रायोग्लोबुलिन जो प्रोटीन होता है वो प्रेजेंट है, तो ऐसे टाइम पे भी हमें cryotherapy यूज़ में नहीं लेनी।